हेलो बच्चों, आज का मेरा टॉपिक है कबीरदास की साखियाँ, क्लास नाइन पार्ट वन। ठीक है, तो चलिए हम लोग कबीरदास के साखियों को देख लेते हैं। ये लिखते हैं कि मान सरोवर सुभर जल, हंसा केल कराही, मुक्ता फल मुक्ता चुगे, अब उड़ी अनंत न जाही। ठीक है, तो इसका क्या मतलब है? इस पंक्ति में कबीरदास ने व्यक्तियों की तुलना जो है हंसों से की है। वे कहते हैं कि जिस प्रकार हंस मान सरोवर में खेलते हैं और मोती चुगते हैं, वे उसे छोड़कर कहीं नहीं जाना चाहते, ठीक उसी तरह मनुष्य भी जीवन के माया जाल में बंध कर बंध जाता है और इसे ही सच्चाई जो है समझने लगता है। ठीक है, और यहाँ से कहीं नहीं जाना चाहता। नेक्स्ट है, प्रेमी ढूंढत मैं फिरो, प्रेमी मिले न कोई, प्रेमी को प्रेमी मिले, सब विष अमृत होए। ठीक है, इससे आशय यह है, ठीक है, इससे कबीरदास जी ये कहते हैं कि प्रेमी यानी ईश्वर की बात करते हैं। प्रेमी यानी ईश्वर रूपी प्रेमी को मैं ढूंढता हुआ फिर रहा हूँ और उनको ढूंढना बहुत ही मुश्किल है, लेकिन वह मिल नहीं रहे हैं। ठीक है, और प्रेमी रूपी ईश्वर जब मिल जाते हैं, ठीक है, या फिर मिल जाने पर सारा जो संसार है, सारा जो विष है, ठीक है, सारा जो विष है अमृत यानी सारा विष या सारा कष्ट अमृत यानी सुख में जो है बदल जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है, हस्ती चढ़िए ज्ञान को, ठीक है, हस्ती चढ़िए ज्ञान को सहद दुलीचा डारी, श्वान रूप संसार है भूकन दे झक मारी। ठीक है, तो ये कहते हैं कि हस्ती चढ़िए ज्ञान की, ठीक है, कबीर कहना चाहते हैं कि व्यक्ति को ज्ञान रूपी हाथी की सवारी करना चाहिए और सहज साधना रूपी, ठीक है, दुलीचा को, कारपेट को बिछाना चाहिए। इसमें संसार की जो तुलना है श्वान से करते हैं, श्वान रूप संसार है, ठीक है, संसार की तुलना जो है श्वान कुत्ते से करते हैं, जिसे कहते हैं कि जो आपके ऊपर भौंकते रहेंगे, जिसे अनदेखा कर चलते रहने चाहिए, एक दिन वे स्वयं झक मारकर चुप हो जाएँगे। ठीक है, नेक्स्ट है पखा पखी के कारणे, पखा पखी के कारणे सब जग रहा भुलान, निरपक होय के हरि भजे सोई सत सुजान। ठीक है, सोई संत सुजान। ठीक है, तो इसका आशय यह है कि पक्ष विपक्ष के कारण सारा जो संसार है आपस में लड़ रहा है और भूल भुलैया में पड़कर प्रभु को भूल गया है। जो व्यक्ति इन सब झंझटों में पड़े बिना निष्पक्ष होकर प्रभु को भजने लगा है, वही सही अर्थों में सही मनुष्य है। ठीक है, नेक्स्ट है हिंदू मुआ राम कही, हिंदू मुआ राम कही मुसलमान खुदाई, और कहे कबीर सो जीविता जो दुहू के निकट ना जाई। इसमें कबीर दास जी ये कहते हैं कि हिंदू राम राम का भजन करते हैं और मुसलमान खुदा खुदा कहते मर जाते हैं, उन्हें कुछ हासिल नहीं होता। ठीक है, असल में वह व्यक्ति ही जीवित मुसलमान खुदा खुदा कहते मर जाते हैं। हिंदू जो है राम राम कहते हैं और मुसलमान खुदा खुदा कहते मर जाते हैं, उन्हें कुछ हासिल नहीं होता। असल में वह व्यक्ति ही जीवित के समान है। ठीक है, कहे कबीर सो जीविता, असल में वह व्यक्ति ही जीवित के समान है जो इन दोनों बातों से अपने अपने को जो है अलग रखते हैं, जो दुही के निकट न जाई, इन सब बातों से जो है अपने को निकट रखते हैं। नेक्स्ट है काबा फिरी, काबा फिरी काशी भया। ठीक है, काबा फिरी, काबा फिरी काशी भया, राम ही भया रहीम, मोट चुन मैदा भया, बैठ कबीरा कबीरा जीम। ठीक है, इसका आशय है कबीर कहते हैं कि कि आप काबा जाएं या काशी, राम भजे या रहीम, दोनों का अर्थ समान ही है। ये इनका आशय यह है कि मतलब कहने का आशय यह है कि आप काबा जाएं या काशी जाएं, राम भजे या रहीम भजे, दोनों का जो अर्थ है समान ही है। ठीक है, दोनों का जो अर्थ है समान ही है। और जो कहते हैं जिस प्रकार गेहूं के पिसने से आटा बनता है, ठीक है, जिस प्रकार मोट चुन मैदा भया, ठीक है, मोट चुन मैदा भया मतलब मोट से आशय गेहूं के पिसने से है, जो आटे को पीसने से जो है मैदा बनता है, ठीक है, और लेकिन मैदा और आटा दोनों ही खाने के कार्य में आते हैं, अर्थात इसलिए दोनों ही अर्थों में प्रभु के दर्शन करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट है ऊंचे कुल कुल का जनमिया जे करनी ऊंच न होए। ठीक है, सुबरन कलश सुरा भया साधु निंदा सोए। ठीक है, साधु निंदा सोए। तो इसका आशय है कि ऊंचे कुल का जनमिया जे करनी उच्च न होय, सुवर्ण कलश सुरा भया साधु निंदा सोय। तो इसका मतलब ये है कि इसमें कहते हैं कबीरदास जी, जिस प्रकार ऊंचे कुल में जन्म लेने पर कुछ नहीं होता, कर्म ज़्यादा मायने रखती है। अगर वह व्यक्ति बुरे कार्य करता है तो उसका कुल अनदेखा कर देती है। ठीक उसी प्रकार सोने के कलश में रखी शराब शराब ही रहती है। ठीक है, सुवर्ण कलश सुरा भरा साधु निंदा सोय। ठीक है, तो जो अगर मतलब अगर कहते हैं अगर उच्च कुल में जन्म लेने पर कुछ नहीं होता है, कर्म उच्च कुल में जन्म लेने से कुछ नहीं होता है, मतलब उनके कहने का आशय है कि हमारा कर्म जो है ज़्यादा मायने रखता है कि हमारे कर्म कैसे हैं, हमारा जन्म चाहे किसी भी जाति में हुआ हो, उच्च हो या निम्न हो, ठीक है। अगर अगर कहते हैं उच्च कुल में हमारा जन्म।